दोस्तों आपने ये तो सोचा होगा कि ट्रांसपोर्ट करने वाली शिप को कारगो का जाता है और ट्रांसपोर्ट करने वाली कार को शिप मैट का जाता है तो ऐसा क्यों होता है चलिए मैं आपको बताता हूँ दरसल इन वर्ट्स की इप्तिदा अलग-अलग जबानों से होती है कार्गो एक Spanish जबान का लफ्स है जिसका मतलब लोट और कार्रस है लोट का मतलब किसी समान को किसी बड़ी चीज़ पे रखना कैरी करने के लिए और कार्रस का मतलब शदीद बेहिसी से यानि कि आपने देखा होगा कि शिप जो होती है वो बहुत जादा बड़ी होती है तो उन पर से जादा समान लोट किया जाता है तब ही उनको Spanish जबान के लफ्स कार्गो से मुखातिब किया जाता है ये किसी कार से रिलेटिट नहीं है और अगर आपको जानना है कि ट्रांस्पोर्ट वाली गाड़ी को शिप मेट क्यों कहा जाता है तो इस वीडियो का एम रखते हैं 100 लाइक और फिर वो आपको पार्ट 2 में पता लगेगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए